हेलो दोस्तों, आज हम लोग class 12 NCERT में पर्यावरण और प्राकृतिक संसाधन चैप्टर को लेकर आए हैं। तो इसमें हम लोग पर्यावरण और प्राकृतिक संसाधन से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण तथ्य है जो कि आपके एग्जाम, बोर्ड के एग्जाम में साथ ही कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में आने की संभावना है, उसको करेंगे। तो हेलो दोस्तों, मैं गोपाल जोजा स्वागत करता हूं एक बार फिर आपका अपना चैनल राजनीतिक चौपाल पर। आइए ज़्यादा देरी ना करते हुए अपनी क्लास को प्रारंभ करते हैं। देखिए, इसमें हम लोग को पर्यावरण और प्राकृतिक संसाधन से संबंधित ही सब कुछ पढ़ना है। क्लियर है? देखिए, अगर कहें कि कुछ अन्य मुद्दे समकालीन विश्व की राजनीति में या समकालीन विश्व के लिए जो हम लोग पिछली क्लास में पढ़े हैं सुरक्षा, उसमें कहीं ना कहीं एक ये भी सुरक्षा खतरा है ही, ये भी पर्यावरण पर खतरा, ठीक है। तो ये जब पर्यावरण के खतरा है तो उस पर्यावरण चैप्टर से संबंधित जो भी पढ़ेंगे इसमें पढ़ेंगे। तो जो समकालीन विश्व में कुछ अन्य मुद्दे या कहें अन्य खतरे या अन्य बातों की, तो उसमें गरीबी और महामारी, ये भी आपका खतरा है, सुरक्षा में आएगा। खाद्य उत्पादन से कमी, ये भी है, स्वच्छ जल की उपलब्धता, ये सब के सब जो है हम लोग पिछले क्लास में पढ़े हैं वो इसमें भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। मतलब उस चैप्टर में इसको भी पॉइंट के रूप में लिख सकते हैं। वनों की कटाई, ये भी एक मुद्दा है विश्व में, इसकी वजह से वनों की कटाई की वजह से आपको भी पता है कि कई सारी प्रॉब्लम्स आती हैं और आती रहेंगी, ठीक है। <clears throat> ओजोन छिद्र, ठीक है, ओजोन पर जो ओजोन पर जो एक छेद हुआ है, ठीक है, अंटार्कटिका पर, वो भी एक अपने आप में, क्योंकि आपको पता है कि उससे यूवी रेज आएंगी और कैंसर होता है, ठीक है, स्किन कैंसर होता है। समुद्र तटीय क्षेत्रों का प्रदूषण, अब देखिए इस चिंता क्यों क्यों चिंता करने की जरूरत है पर्यावरण की, तो भैया इसलिए चिंता करने की जरूरत है या अध्ययन का क्या कारण है, क्यों इसको हम पढ़ पढ़ रहे हैं। तो विभिन्न देशों की सरकार कदम उठाती है इस पर, हम और आप तो उठाएंगे नहीं, ठीक है, हम और आप तो उठाएंगे ही, लेकिन विभिन्न देशों की सरकार जो है मेन है इसमें, ठीक। एक देश से कुछ नहीं होगा, आपको ही पता है, एक देश अकेले कुछ नहीं कर सकती, ठीक। और पर्यावरण को नुकसान कौन पहुंचा रहा है, हम और आप ही तो पहुंचा रहे हैं, और कोई तो करने नहीं आ रहा है, एलियंस तो आ नहीं रहे हैं, ठीक है। दूसरा चीज आगे चलते हैं। देखिए अगर इसके वैश्विक प्रयास अब तक क्या क्या किया गया, तो 1972 में क्लब ऑफ रोम ने लिमिट्स टू ग्रोथ नामक एक पुस्तक प्रकाशित की, ठीक है। कौन सी? Limits to growth, to growth, ठीक है, प्रकाशित की। इसमें जो है बढ़ती जनसंख्या को कारण बताया गया किस चीज के लिए, कि प्राकृतिक संसाधनों का विनाश करने के लिए बढ़ती जनसंख्या को मेन रीजन बताया गया, ठीक। यूनेप यानी कि संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम, ये यूनाइटेड नेशंस के अंतर्गत एक एजेंसी है, इसने जब पर्यावरण से संबंधित समस्याओं के लिए कई सम्मेलन करवाए हैं, अभी भी करवाती रहती है, इसी ये इसी के द्वारा कोप करवाया जाता है, आप देखते हैं हमेशा, ठीक है। और इस विषय पर ही जो है अध्ययन को बढ़ावा दिया गया है इसी के द्वारा, ठीक है। पहली बार उन्नीस सौ बानवे में करवाया था इसने रियो द जेनेरियो में, ब्राजील में है ये, ब्राजील का शहर है रियो द जेनेरियो, उसमें करवाया था। एक सौ सत्तर देशों ने भाग लिया और सबने इस बात को स्वीकार किया कि भैया विकसित देश जो है, डेवलप्ड जो कंट्रीज हैं, उन्होंने ज्यादा नुकसान किया है, जो विकासशील है वो तो अभी कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने कर दिया है, ठीक है। तो इसलिए जिन्होंने कर दिया है, ज्यादा नुकसान किया है, वो ज्यादा इसकी जिम्मेदारी लेंगे, जिन्होंने कम किया है वो कम करेंगे, ठीक। इसे ही साझी परंतु अलग अलग जिम्मेदारियों का सिद्धांत कहा गया। इसी में ही जो है एजेंडा 21 को सुझाया गया, ठीक है। और यह स्पष्ट हुआ कि विकसित देशों की मुख्य चिंता ओजोन परत की छेद और वैश्विक ताप वृद्धि है, विकसित देशों की, यानी ओजोन परत में जो छेद हो रहा है वो, ठीक है, और दूसरा ग्लोबल वार्मिंग, ठीक है। यही विकासशील देश जो है वो क्या चाह रहे हैं, वो आर्थिक विकास चाह रहे हैं, पर्यावरण प्रबंधन में आपसी ये को सुलझाना चाहते हैं, ठीक है, आपसी रिश्तों को सुलझाना चाहते हैं ये लोग, और आर्थिक विकास चाहते हैं। ये लोग तो चूंकि अभी डेवलप नहीं है, डेवलपिंग कंट्री है, अब ये डेवलपमेंट कर रहे हैं, ठीक है, तो ये वो करना चाहते हैं। आर्थिक वृद्धि का तरीका ऐसा होना चाहिए कि पर्यावरण को नुकसान न पहुंचे, ठीक है। इसे टिकाऊ विकास कहते हैं, यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट कहते हैं, कि आप इस तरह से आप जो है विकास करिए कि आने वाली पीढ़ी भी उसका जो है फायदा उठा सके। सस्टेनेबल डेवलपमेंट यही है, क्लियर है। इसी में जो हम बता रहे थे एजेंडा 21, इसमें कुछ ऐसे तौर तरीके, 21 तौर तरीके समझाए गए, सुझाए गए, ठीक है, जिसको एजेंडा 21 कहा गया है, ठीक है। अच्छा, उन्नीस सौ सत्तासी में our common common future और कॉमन फ्यूचर, ठीक है, और कॉमन फ्यूचर नामक शीर्षक से, शीर्षक है इस, इस टाइटल के नाम से एक रिपोर्ट छपती है जिसका नाम था बटलैंड रिपोर्ट, ठीक है, जिसमें सुझाया गया है क्या कि आर्थिक विकास के वर्तमान के तरीके का आगे चलकर टिकाऊ नहीं होगा। अभी जो फॉर्मूला आपने अपनाया हुआ डेवलपमेंट का, इकोनॉमिक डेवलपमेंट का, वो आगे चलकर टिकाऊ नहीं होगा, उससे और ज्यादा दिक्कतें होंगी, लॉस ही होगा किसको, पर्यावरण को, ठीक है। इसी संदर्भ में UNFCCC, United Nations frame framework on convention on climate change 1992 में हुआ था। इसमें क्या हुआ देखिए, प्रोटोकॉल है, इसमें क्या कहा गया है कि सभी देश तो एक साथ, ठीक है, लेकिन अलग-अलग जिम्मेदारियों को वो करेंगे। देखिए सभी देश अपनी क्षमता के अनुरूप, अब जितनी जिसकी क्षमता है उसके हिसाब से, जिन लोगों ने जितना ज्यादा ENVIRONMENT को, पर्यावरण को अपक्षय किया है, मतलब नुकसान पहुंचाया है, जिसने जिस हिसाब से किया है, जिस हिस्सेदारी के हिसाब से किया, उस हिस्सेदारी के हिसाब से वो अपनी जिम्मेदारी निभाएगा। अमेरिका ने ज्यादा किया तो अमेरिका की ज्यादा जिम्मेदारी रहेगी कि वो पर्यावरण के सुधार करने में अप, अपनी योगदान दे, ठीक है। जिस देश ने कम किया है, भूटान जैसे देश ने बिल्कुल न के बराबर किया है, तो भूटान जैसे देश को एकदम न के बराबर साझेदारी करनी, लेकिन साझी, साझी मतलब सबकी, ठीक है, लेकिन अलग अलग जिम्मेदारी निभाना है, ठीक है। उसके बाद से 1997 में क्योटो प्रोटोकॉल होता है। इसमें ये क्या हुआ कि इन्होंने क्या कि औद्योगिक देश, यानी वही विकसित देश, जितने भी विकसित देश है, आपको भी औद्योगिकरण पढ़े हो अगर आप, तो औद्योगिकरण विकसित देश ब्रिटेन से ही तो शुरू हुआ, विकसित देशों पश्चिमी देशों से ही तो शुरू हुआ, तो विकसित देशों के लिए ही ग्रीन हाउस गैस जो है उनको कम करने के लिए निर्धारित लक्ष्य, लक्ष्य निर्धारित किया कि आप लोगों को इतना परसेंट इतना परसेंट कम कर देना है, ठीक है। भारत ने इस पर कब साइन किया, तो भारत ने अगस्त 2002 में इस पर साइन किया था, ठीक है। क्योटो प्रोटोकॉल 1997 में, आप ईयर जरूर याद रखिएगा, ईयर पूछ सकता है, ठीक है, और पूछा जाता है कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में। देखिए साझी संपदा उन संसाधनों को कहते हैं, देखिए साझी संपदा और वैश्विक संपदा, ठीक है, मानवता की साझी विरासत, साझी से हमने बताया सबका, वे संपदा, वे संसाधन, वे वैश्विक चीजें जिस पर आपका, मेरा, किसी एक देश का, किसी एक सरकार का, किसी एक एजेंसी का, किसी एक प्राइवेट कोई मतलब वो नहीं है, उसका अधिकार नहीं है, सबका है, सभी देशों का। इसमें जो अगर मुख्य एग्जाम्पल के तौर पे देखें तो वायुमंडल हो गया, एटमॉस्फेयर हो गया आपका, ठीक है, अंटार्कटिका हो गया, समुद्री सतह हो गया, अंतरिक्ष वगैरह शामिल हो गया, ठीक है। इसमें जो सबकी जो है एक साथ जो है इसी को साझी विरासत, साझी संपदा या वैश्विक संपदा कहा जाता है। अगर बात करें इसकी सुरक्षा के लिए तो देखिए मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल हुआ था 1987 में, अंटार्कटिका ENVIRONMENT प्रोटोकॉल 1991 में, अंटार्कटिका संधि, अंटार्कटिका ट्रीटी हुआ था 1959 में, ठीक है। इसकी सुरक्षा के लिए किसकी, तो वैश्विक संपदा की सुरक्षा के लिए, क्लियर है। ये सब प्रोटोकॉल अन्य इत्यादि भिन्न भिन्न प्रकार के अन्य जो है प्रोटोकॉल या अन्य जो संधियां हुई हैं, ठीक है। तो मैं एक एक का हर एक का लक्ष्य भी है, आप बड़ी क्लास में पढ़ेंगे, ठीक है। साझी परंतु अलग अलग जिम्मेदारियां, हमने आपको बताया कि जब ये बात हुआ कि विकासशील देशों ने, विकसित देशों ने कहा कि सभी देश एक साथ मिलकर एक बराबर बराबर हिस्से में वो करेंगे, अपनी जिम्मेदारी निभाएंगे, तो विकासशील देशों ने कहा कि नहीं भैया, विकसित देशों ने तो ज्यादा नुकसान पहुंचाया है, ठीक है, तो विकसित देश ज्यादा जिम्मेदारी निभाए, विकासशील देशों ने कम आ, आ, नुकसान पहुंचाया तो विकासशील देश कम उसका वो करें। 1992 में रियो द जेनेरियो में जो आपने पढ़ा अभी कुछ देर पहले मैंने बताया, जो सम्मेलन हुआ उन्नीस सौ बानवे में, उसमें यह सम्मति के साथ स्वीकार किया गया कि जिसने जितना नुकसान की भरपाई जिम्मेदारी जो होगी, जिसने जिस हिसाब से नुकसान ज्यादा नुकसान किया वो ज्यादा नुकसान की भरपाई करेगा, ठीक है। इस तर्क को मान लिया किसने, पृथ्वी सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे में, और इसे ही साझी परंतु अलग अलग जिम्मेदारियों का सिद्धांत कहा गया, ये याद रखिएगा। यानी साझी यानी सबकी, लेकिन अलग अलग जिम्मेदारी है सबकी, अमेरिका की भी, भारत की भी, भूटान की भी, नेपाल की भी, सबकी, क्लियर है। लेकिन अमेरिका की ज्यादा जिम्मेदारी है, भूटान की कम है, नेपाल की कम है, भारत की थोड़ी सी ज्यादा है, चाइना की और ज्यादा है, पश्चिमी देशों की और ज्यादा है, ऐसे करके, क्लियर है। तो यही जो है आपका साझी परंतु अलग अलग जिम्मेदारियां सिद्धांत है। ग्रीन हाउस के बारे में बात करें कि ग्रीन हाउस कौन कौन से हैं, तो कार्बन मोनो, कार्बन डाइऑक्साइड है, मीथेन है, हाइड्रो हाइड्रोफ्लोरोकार्बन है, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन है, नाइट्रस ऑक्साइड है और अन्य प्रकार की और भी जो है गैसेस हैं, ठीक है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन भी है। चलिए देखिए साझी संपदा आकार के घटने के क्या कारण, जो साझी संपदा यानी सबकी संपदा, जो सबकी विरासत है, उसको धीरे धीरे वो कम होता जा रहा है, उसका रीजन क्या है, निजीकरण, प्राइवेटाइजेशन, ज्यादा गहनतर खेती हो रहा है, जनसंख्या वृद्धि है, जब जनसंख्या वृद्धि होगी तो वनों को काट कर वो क्या करेंगे कि अपना उसमें कहीं ना कहीं आवास निवास बनाएंगे। पारिस्थितिकी तंत्र की गिरावट, क्लियर है। देखिए पर्यावरण के मसले पर भारत का पक्ष क्या है, तो हमने आपको बताया कि 2002 में उसने क्योटो प्रोटोकॉल 1997 वाले पर हस्ताक्षर किए। आपने वाहनों के लिए स्वच्छतर ईंधन को अनिवार्य कर दिया। आप बाइक चलाते हैं, कार चलाते हैं तो पोल्यूशन बनवाते ही हैं, पोल्यूशन आप सर्टिफिकेट बनवाते हैं, नहीं तो आपको पता है कि दस हजार का चालान है, ठीक है। इसको भी भारत सरकार ने वो किया हुआ है।
ऊर्जा के बारे में बात की जाए तो आप सोलर एनर्जी की बात कीजिए, आईएसए इंटरनेशनल सोलर अलायंस भारत उसका आ, क्या कहते हैं, इस अलायंस का भारत समर्थक रहा है, समर्थक के साथ साथ इसको बनाने में भारत का अहम योगदान है, भारत और फ्रांस का मेन योगदान था। साथ ही अगर देखिए तो ये अपने इलेक्ट्रिक वाहनों की ज़्यादा वो कर रहा है, पेट्रोल पर निर्भरता को कम करते हुए इलेक्ट्रिक वाहनों की ज़्यादा, इलेक्ट्रिक वाहन, आप ये सब चीज़ें लिख सकते हैं, इलेक्ट्रिक वाहन को ज़्यादा तवज्जो दे रहा है, उसको बढ़ाने के लिए सरकार सब्सिडी तक दे रही है कि लोग इस पर वो करें, सोलर पैनल लगाने पर सरकार सब्सिडी दे रही है ना। बायोडीजल से संबंधित राष्ट्रीय मिशन चला ही रहा है, वैश्विक कार्यक्रमों में भागीदार है और उसमें हमेशा पार्टिसिपेट करता रहता है और परंतु साझी परंतु अलग अलग जिम्मेदारियों का समर्थक भी है और वैश्विक कार्यक्रमों में बढ़ चढ़कर भाग लेता है और साथ में सहयोग भी करता है। अभी हाल ही में मोदी जी गए थे कॉप कॉप के उसमें पार्टिसिपेट करना। पर्यावरण आंदोलन एक या अनेक, पर्यावरण आंदोलन पूरे विश्व में सबसे ज्यादा ताकतवर आंदोलनों में शुमार किए जाते हैं। पर्यावरण आंदोलन की एक उनकी विविधता है, ठीक है। पर्यावरण को लेकर जागरूकता के बावजूद वनों की कटाई खतरनाक गति से अभी भी जारी है, आपको भी पता है। विभिन्न भागों में खनिज उद्योग वन आंदोलन किए गए हैं, खनिज उद्योगों की भी आलोचना और विरोध हुआ है, कुछ आंदोलन बड़े बांधों का विरोध कर रहा है, ये आपको पता है। इसमें आप उदाहरण के लिए पर्यावरण आंदोलन में चिपको आंदोलन डाल सकते हैं, है ना, नर्मदा बचाओ आंदोलन डाल सकते हैं, अप्पिको आंदोलन डाल सकते हैं, कई प्रकार के आंदोलन है जो कि होता रहता है। संसाधनों की भू राजनीति, देखिए यूरोपीय ताकतों का सबसे बड़ा संसाधन क्या था, इनका जो संसाधन है वही उनकी जो सबसे बड़ी जो है साधन और मकसद रहा है, ठीक है। और देखिए पश्चिमी देशों ने जलपोतों के निर्माण के लिए क्या किया, दूसरे देशों के से वनों पर कब्जा किया, ठीक है। वैश्विक राजनीति में तेल लगातार सबसे महत्वपूर्ण संसाधन बना है, ठीक है। वैश्विक राजनीति में आपको पता है सऊदी अरब विश्व का सबसे बड़ा तेल उत्पादक देश है। भारत इसकी आत्मनिर्भरता को खत्म करने के लिए इलेक्ट्रिक वाहनों को ज्यादा जोर दे रहा है, आपको पता है, ठीक है। रेडियोधर्मी खनिज को लेकर सरकारें चिंतित हैं। विश्व राजनीति के लिए पानी एक महत्वपूर्ण संसाधन है, एक और मन महत्वपूर्ण संसाधन है। इस जीवनदायी संसाधन को लेकर हिंसक संघर्ष होने की संभावना है। कहा भी जाता है कि तीसरा विश्व युद्ध जो किस पर होगा, पानी को लेकर होगा, third world war. Okay, clear है। ज्यादा ये चैप्टर ना समझने लायक है ना पढ़ने लायक है ही, बिल्कुल पढ़ने लायक है ना ज्यादा इस पर दिमाग लगाने की चीज है। आप चीजों को एक बार पढ़िए, रीडिंग करिए, समझ जाइए एक बार, आपके आसपास में सारी चीजें हैं, आप अच्छे से समझ लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है इसको मतलब कि बैठ कर रटने और वो करने की चीज सब आपके आसपास में दिख रहा है, ठीक है। बगल में कोई आग तापने के लिए प्लास्टिक जलाया जा रहा है, कोई कोयला जलाया जा रहा है, उसको भी आप पढ़े होंगे, जानते होंगे कि उससे कितने प्रकार की गैसें जो किस किस तरह से उत्पन्न होती हैं जो आपके वैश्विक ताप वृद्धि के लिए जिम्मेदार है, ग्लोबल वार्मिंग के लिए। मूलवासी देखिए 1982 में यूएन ने, यूनाइटेड नेशंस ने क्या किया, ऐसे लोगों को वंशज बताया जो मौजूदा देशों में बहुत दिनों से रहते चले आ रहे हों, ठीक। ये लोग अपनी परंपरा, सांस्कृतिक रिवाज, अपने खास सामाजिक आर्थिक ढर्रे पर जीवन यापन करना पसंद करते हैं। इनको जो है मूलवासी कहा किसने? यूनाइटेड नेशंस ने, ठीक है। उसकी परिभाषा भी उसने बता दी 1982 में, ठीक है। भारत में इन मूल निवासियों को क्या कहा जाता है? अनुसूचित जनजाति कहा जाता है या आदिवासी कहा जाता है। 1975 में जो है World Council of Indigenous People का गठन हुआ था। एक काउंसिल बनाया गया जिसका नाम था World Council of Indigenous People. Clear? अगर ये आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, कमेंट तो जरूर करिए, शेयर करिए दोस्तों का। आपका बोर्ड का एग्जाम है इसलिए जल्दी जल्दी पहले NCERT को ही हम लोग खत्म करेंगे, उसके बाद फिर से जो क्लासेस चल रही हैं, वैसे बाकी क्लासेस तो चल रही हैं वैसे चलती रहेंगी। मेरी जो लक्ष्मीकांत लक्ष्मीकांत की क्लास है उसको थोड़ा रोक कर इसको पहले खत्म किया जाएगा, ठीक है। सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, दोस्तों को शेयर करिए। इसी के साथ ये चैप्टर समाप्त होता है। मिलते हैं बहुत जल्द आपसे अपने नए नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।